तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे ऐसे पांच smartphone Myths के बारे में बात करने वाला हूं जो आपको लगता था कि ये सही Myths हैं और इन पर यकीन करना चाहिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब तो बिल्कुल ना भूलें, साथ में उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं और सब्सक्राइब करके नहीं जाते हैं, तो मुझे थोड़ा सा डिमोटिवेशन भी होता है कितने सारे लोग देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब करके नहीं जाते हैं। तो आप मेरा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला था पांच ऐसे Smartphone Myths जो आपको यकीन नहीं करना।
ये तो यहाँ
यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं कैमरे के बारे में। कैमरा में लोग बहुत पहले से ही नंबर्स पर ध्यान देते हैं। अब नंबर्स का मतलब होता है मेगापिक्सल्स। मेगापिक्सल्स पर हमेशा लोग ध्यान देते हैं कि इस कैमरे का मेगापिक्सल इतना है तो ये इतनी अच्छी क्वालिटी देगा। लेकिन यहाँ पर आपको जानना होगा कि कैमरे की क्वालिटी सिर्फ मेगापिक्सल पर डिपेंड नहीं करती है। कैमरे की क्वालिटी बहुत अलग-अलग फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, जैसे कि आपका कैमरे में सेंसर कौन सा है, उस सेंसर साइज कौन सा है, अपर्चर कौन सा है, और बहुत सारे डिफरेंट फैक्टर्स हैं जिस पर आपकी कैमरे की क्वालिटी डिपेंड करती है। अब यहाँ पर मेगापिक्सल क्या करता है, तो मान लीजिए कि आपके पास एक smartphone है जिसमें 13 मेगापिक्सल का कैमरा है और एक smartphone है जिसमें आपके पास 14 मेगापिक्सल का कैमरा है। अब देखिए, जो smartphone 14 मेगापिक्सल का कैमरा होगा, अगर आप उससे फ़ोटो क्लिक करेंगे और एक 13 मेगापिक्सल वाले कैमरा से फ़ोटो क्लिक करेंगे तो जो 14 मेगापिक्सल कैमरा से फ़ोटो क्लिक हुआ फ़ोटो हैगा वो ज़्यादा जूम होगा, यानी कि उसमें जो पिक्चर्स होंगी जल्दी फटेंगे नहीं। लेकिन यहाँ पर जो 13 मेगापिक्सल का कैमरा होगा उसमें पिक्चर्स जल्दी फट जाएंगे। यही अंतर होता है मेगापिक्सल्स का। तो यहाँ पर अगर आप किसी फ़ोन को मेगापिक्सल को देखकर ख़रीदते हैं तो आज से मत देखकर खरीदिएगा, क्योंकि मेगापिक्सल पर ही कैमरे की क्वालिटी डिपेंड नहीं करती है। अब यहाँ पर जो दूसरी मिथ है जो सभी लोग यकीन करते थे और अभी भी बहुत लोग यकीन करते हैं, वो है रैम, यानी कि more RAM means more speed. यहाँ पर ये बिल्कुल डिपेंडेंट नहीं है। यहाँ पर कई लोग सोचते हैं कि ज़्यादा रैम होगा मेरे smartphone में तो मेरे smartphone ज़्यादा तेज़ चलेगा। हाँ, ये एक लेवल तक सही है, लेकिन एक लेवल तक गलत भी है, क्योंकि आपके smartphone की स्पीड तीन चीज़ों पर डिपेंड करती है। सबसे पहली चीज़ और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो है आपका प्रोसेसर। अगर आपका प्रोसेसर अच्छा नहीं है तो आपके smartphone की जो स्पीड होगी, परफॉर्मेंस होगी, वो बिल्कुल बेकार होगी। अगर आपका इंटरनल स्टोरेज नहीं है, यानी कि आपके पास स्टोरेज सही नहीं है, उसमें स्पेसेस खाली नहीं है, तो आपका smartphone सही नहीं चलेगा। और तीसरा जो फैक्टर है वो है रैम। तो रैम भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे ऐसे ऐसे फैक्टर्स हैं जैसे कि प्रोसेसर, कैसे मेमोरी, ऐसे ऐसे फैक्टर्स हैं जिन पर ये smartphone की स्पीड ज़्यादा डिपेंड करती है, ना कि रैम। रैम आपको क्या प्रोवाइड करता है? रैम आपको एक जगह प्रोवाइड करता है। आपके smartphone के जो एप्लीकेशंस होते हैं जब खुलते हैं तो वो रैम पर जाकर खुलते हैं। तो रैम डिपेंड करता है कि आपके कितने वो एप्लीकेशंस को एक साथ रन कर सकता है। तो अगर आप किसी smartphone को बस रैम देखकर ख़रीद रहे हैं तो ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा रैम का मतलब ज़्यादा स्पीड नहीं होता है। अब यहाँ पर जो तीसरा फैक्ट है जिस पर लोग हमेशा से यकीन करते हैं वो है सॉफ्टवेयर अपडेट्स। लोग हमेशा से ये सोचते हैं कि जो सॉफ्टवेयर अपडेट होते हैं वो हमारे smartphone को ज़्यादा फास्ट बनाते हैं, ज़्यादा सिक्योर्ड बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं 2021 में कहना चाहूँगा कि अभी ये बात बिल्कुल सही नहीं है। पहले तो यह बात थोड़ी सही भी थी, लेकिन अब तो और नहीं है, क्योंकि यहाँ पर smartphone ब्रांड्स में बहुत सारे इतने ब्रांड्स आ गए हैं जिन्होंने अपना सॉफ्टवेयर अपडेट में बग को प्रोवाइड करने लगे हैं, जबकि पहले ऐसा नहीं होता था। पहले बहुत कम smartphone ब्रांड थे और वो लोग स्टॉक एंड्रॉयड का यूज करते थे, इसलिए वो अपडेट अच्छे देते थे क्योंकि डायरेक्टली वो एंड्रॉयड की तरफ से अपडेट आता था। लेकिन आजकल के ये smartphone ब्रांड्स क्या करते हैं, वो अपने अपने स्किन ला दिए हैं, one U I, colour O S, Realme U I, और ये जो अपडेट्स प्रोवाइड करते हैं वो सही से टेस्ट करके प्रोवाइड नहीं करते हैं, जिससे कि कई लोगों के smartphone में प्रॉब्लम हो जाता है। जैसे कि मेरे smartphone में देखें तो ये रियलमी का smartphone है और इसका नोटिफिकेशन बार निकलता ही नहीं है, मतलब कि नोटिफिकेशन बार ऊपर से खोलने पर खुलता ही नहीं है। तो ये एक अपडेट के बाद हुआ था जिसको मैंने किया था। तो यहाँ पर सही नहीं है बात कि अगर आपका कोई अपडेट आए तो ये आपके smartphone में ज़रूरी नहीं है कि वो फास्ट भी हो। हो सकता है कि आपका smartphone बाद में गर्म भी होने लगे, आपका smartphone पहले से स्लो चलने लगे। तो अपडेट्स आज की गारंटी नहीं है कि आपको अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएंगे। तो, तो अगर आप सोचते हैं कि सॉफ्टवेयर अपडेट्स आपके smartphone को ज़्यादा फास्ट बनाती हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं। अब यहाँ पर जो चौथा मिथ जो सब लोग यकीन करते हैं वो है इनकॉग्निटो मोड। कई लोग क्या सोचते हैं कि इनकॉग्निटो मोड ऑन करके और जो भी हम सर्फिंग करेंगे, ब्राउजिंग करेंगे, वीडियोस देखेंगे, वो कोई ट्रैक नहीं कर रहा है। लेकिन ये बात पूरी तरह से सत्य नहीं है, सत्य नहीं है। देखिए होता क्या कि जब भी आप इनकॉग्निटो मोड ऑन करते हैं तो हाँ, जितनी भी आप वेबसाइट पर जाते हैं, जितने भी आप वेबसाइट को खोलते हैं, पेजेस को खोलते हैं, वो आपके कुकीज़ को ट्रैक नहीं करती हैं और ना ही आपके किसी भी अकाउंट को ट्रैक करती हैं। लेकिन जब भी आप किसी वेबसाइट को खोलते हैं तो ये उस आईएसपी को पता होता है, यानी कि आपके इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, यानी कि जैसे हो गया जियो, एयरटेल, वोडाफोन, ऐसे इस सबको पता होता है कि आप क्या सर्च कर रहे हैं। तो at the end of the day आप सेफ नहीं हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं प्राइवेटली कर रहा हूं तो एक्चुअली वो आईएसपी को पता है, यानी कि हमारे जियो, एयरटेल, वोडाफोन को पता है कि मैं इस वेबसाइट पर जा रहा हूँ, यहाँ से सर्फिंग कर रहा हूँ, बस उस वेबसाइट को नहीं पता है कि ये कौन सा आदमी एक्सेस कर रहा है, बाकी आपका आईएसपी जानता है कि आप किस वेबसाइट पर जा रहे हैं। तो अगर आप सोचते हैं कि हम अगर इनकॉग्निटो मोड ऑन करके सर्फिंग करें, ब्राउजिंग करें तो कोई ट्रैक नहीं करने वाला है, ऐसी बात नहीं है। बहुत सारे फ़ोन्स जैसे शाओमी के फ़ोन्स में, बहुत सारे फ़ोन्स में वो फ़ोन ही आपके ब्राउजिंग को ट्रैक करता है, तो इनकॉग्निटो मोड से ज़्यादा आपका फ़ायदा नहीं होता है। अगर आप उस वेबसाइट से छुपना चाहते हो तो हाँ छुप सकते हैं, लेकिन आप अपने आईएसपी से नहीं छुप सकते हैं। अब यहाँ पर जो पांचवी चीज़ जो सब लोग यकीन करते हैं वो है आईपी सर्टिफिकेशन। अगर आपके smartphone में आईपी सर्टिफिकेशन है तो बहुत लोग सोचते हैं कि इसमें आईपी सर्टिफिकेशन है मतलब कि ये smartphone वाटरप्रूफ है। ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि आईपी सर्टिफिकेशन ये खुद कहता है कि हमारा जो फ़ोन है वो वाटर रेजिस्टेंस है, वो ये नहीं कहता है कि हमारा फ़ोन वाटरप्रूफ है। और वाटरप्रूफ और वाटर रेजिस्टेंस में क्या मतलब होता है? वाटरप्रूफ का मतलब होता है कि आप इसको कितना भी पानी में ढुका लें, ढकेलें, जो भी करना है कर लें, डुबो लें, आपका फ़ोन ख़राब नहीं होगा। लेकिन वाटर रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है कि वो पानी को झेलेगा, झेलेगा मतलब कि बहुत देर तक झेलेगा, मतलब कि एक at the end of the day एक टाइम आएगा जब वो झेलना बंद कर देगा। और यहाँ पर आईपी सर्टिफिकेशन ये लोग कैसे निकालते हैं, ये स्पेशल कंडीशंस में निकालते हैं, जैसे कि वो लोग फ्रेश वाटर का यूज करते हैं एट अ कांस्टेंट टेम्परेचर। वो बहुत सारे मतलब कि अगर आप सोच रहे हैं कि हम कीचड़ में डाल दें और आपका smartphone सही रहेगा तो वो सही नहीं रहेगा। ये लोग क्या करते हैं, वो फ्रेश वाटर में यूज करते हैं कि आपका अगर smartphone फ्रेश वाटर में गया तो कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर आप कीचड़ में डालें, वैसे डाल कर देख लीजिएगा, तो आपका smartphone तो ख़राब होना ही है। नहीं तो अगर आप सोचते हैं कि मेरे smartphone में, मेरे स्मार्टवॉच में आईपी सर्टिफिकेशन है तो मेरा smartphone वाटरप्रूफ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो अगर आपको आईपी सर्टिफिकेशन मिलता है तो आप सोचिए कि मेरे smartphone अगर फ्रेश वाटर में गिरता है और ज़्यादा देर के नहीं गिरता है तभी वो smartphone सही है। बाय द वे बताइए कैसा लगा आपको वीडियो, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो कर इस वीडियो को लाइक, और मैं सिर्फ नए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, साथ में उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। आप मुझे इस चैनल पर यह भी बता सकते हैं कि आपको इस चैनल पर किस भी टाइप की वीडियो चाहिए। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। Thank you and bye bye.